Jyotish Ratan Kendra channel पर हमारे आप सभी प्रिय दर्शक गणों का बहुत बहुत हार्दिक स्वागत और अभिनंदन। मेरे प्रिय साथियों, मैं हूं आचार्य पंडित सर्वदानंद शर्मा। मेरी ओर से भी आप सभी को बहुत बहुत प्यार भरा नमस्कार। तो साथियों, आज की भी चर्चा है आपके अपने मनपसंद कार्यक्रम को लेकर के, जिसका नाम है दैनिक राशिफल। और ये जो दैनिक राशिफल है, पूर्ण रूप से जो वर्तमान में आसमान में गोचर में ग्रहों की स्थिति बनी हुई है, उसी पर यह आधारित है आपका राशिफल, दैनिक राशिफल। लेकिन जैसा कि आप सभी जानते हैं हमारे दर्शकगण, कि सबसे पहले जानकारी हम आपको पंचांग के विषय में दिया करते हैं। आज भी हम आपको पहले पंचांग की ही जानकारी देंगे, उसके उपरांत फिर हम चर्चा करेंगे आपसे आपके दैनिक राशिफल के विषय में। तो आइए पंचांग के विषय में जानते हैं। तो बताना चाहेंगे कि देखिए, ये पंचांग और आपका दैनिक राशिफल दोनों ये दिनांक 27 मई सन 2024 दिन सोमवार विक्रम संवत 2081 का रहेगा। हिंदी का महीना रहेगा ज्येष्ठ का महीना। पक्ष होगा कृष्ण पक्ष, तिथि होगी आज चतुर्थी और नक्षत्र रहेगा पूर्वाषाढ़ा। योग रहेगा शुभ प्रातः छह बजकर सैंतीस मिनट पर तक, उसके उपरांत शुक्ल योग आरंभ हो जाएगा और करण होगा आज बव और राशि रहेगी धनु। लेकिन चंद्रमा आज शाम को चार बजकर पांच मिनट पर अपनी सम राशि धनु से निकल करके और मकर राशि में करेंगे प्रवेश। राहु काल की जो समय अवधि है वह प्रातः सात बजकर आठ मिनट से लेकर के प्रातः आठ बजकर इक्यावन मिनट तक रहेगी और अभिजीत मुहूर्त की जो शुभ समय अवधि है वह प्रातः ग्यारह बजकर पचास मिनट से लेकर बारह बजकर पैंतालीस मिनट तक रहने वाली है। तो ये है जानकारी पंचांग को लेके। अब आगे आपसे बात करने वाले हैं आपके अपने दैनिक राशिफल के विषय में और बात करेंगे मेष राशि से लेकर मीन राशि तक सभी बारह राशियों के जातकों के विषय में बात करेंगे और बता जानने की कोशिश करेंगे और आपके साथ चर्चा भी करेंगे इस बात को लेकर के कि आज का आप सभी बारह राशियों के लिए दिन 27 मई का कैसा जाने वाला है। तो साथियों आइए आरंभ करते हैं मेष राशि से। तो प्रिय साथियों, यानी कि जिनका एरीज साइन बनता है, तो आपको मैं बताना चाहूँगा कि देखिए आज के दिन आपका पराक्रम में किसी प्रकार की कोई कमी मुझे नहीं दिखती है। पराक्रम आपका बहुत अच्छा रहेगा, आपका एनर्जी लेवल बहुत अच्छा रहेगा और अगर आप कोई शॉर्ट डिस्टेंस जर्नी करने की इच्छा रखते हैं तो उससे भी आपको अच्छा लाभ मिलेगा। आपके भाई बहनों की ओर से आपको पूरा सहयोग और प्यार की प्राप्ति भी होगी। लेकिन दूसरी ओर मैं आपको थोड़ा सा बताना चाहूँगा कि देखिए, जहाँ मैंने एक एक चीज़ आपको कहा कि आप शॉर्ट डिस्टेंस जर्नी करें, लेकिन वहीं दूसरी ओर मैं ये भी कहूँगा कि लॉन्ग डिस्टेंस जर्नी अगर अवॉइड कर सकते हैं तो ज़रूर करें। और कम से कम इस मई के महीने में, तो आज की बात नहीं कर रहे हैं, पूरे मई की बात कर रहे हैं। मई में अब कुछ ही दिन बाकी रहते हैं, तो अगर आप अवॉइड कर सकते हैं लॉन्ग डिस्टेंस जर्नी तो आपके लिए काफ़ी अच्छा रहेगा। इनकम को लेकर के किसी प्रकार की कोई समस्या हमें नहीं दिखाई दे रही है आपके केस में। और दूसरी ओर जो स्टूडेंट्स हैं वो भी बहुत अच्छा कर रहे हैं, स्टूडेंट्स को किसी प्रकार की कोई दिक्कत हमें नज़र नहीं आती है, तो वैवाहिक जीवन भी आपका सुखद है। उपाय क्या करें? उपाय अगर आप कर सकते हैं तो चांदी का कड़ा अगर अपने हाथ में धारण कर सकते हैं तो बहुत अच्छा रहेगा आपके लिए उपाय के तौर पे। दूसरा बताना चाहेंगे कि देखिए, वृषभ राशि के जो हमारे मित्र हैं जिनका टॉरस साइन बनता है, आपके जो आज वृषभ राशि के हमारे जातक हैं, मित्र हैं, उनके लिए घर परिवार से जुड़ी जितनी भी समस्याएं बहुत आसानी से आप हल करेंगे। और इस ये चीज़ों को देख करके और जो आप अपनी जिम्मेदारियां समझ रहे हैं और जो परिवार के प्रति और उनको पूरा करने की कोशिश कर रहे हैं, ऐसा करने से आपके जो आपके परिजन हैं, परिवार के सदस्य हैं, वो आपसे बहुत प्रसन्न रहेंगे और उनका पूरा सहयोग आपके साथ रहेगा और आप भी अपने परिजनों के साथ अधिक से अधिक समय व्यतीत करना पसंद करेंगे और एक अच्छा वातावरण बना रहेगा पूरे दिन। और अगर आप अपने पैसे का संचय करना चाह रहे हैं, धन का कहीं इन्वेस्ट करना चाहते हैं, जो भी आपने अभी तक कमाया है, तो वो भी आज के दिन आप बहुत अच्छे ढंग से इन्वेस्ट कर पाएंगे या कहीं धन को सेव कर पाएंगे, जिसके आने वाले दिनों में भी आपको अच्छे रिजल्ट्स मिलेंगे, अच्छे एक तरीके से रिटर्न मिलेंगे। साथियों, बताना चाहेंगे कि हाँ, धन के आगमन में जो थोड़ी बहुत कमी बनी हुई है उसके लिए उपाय हम आपको बराबर बता रहे हैं कि ताकि आपकी धन की कमी ना रहे आपके लिए, और आपको आपके बुजुर्गों का आशीर्वाद भी आज के दिन पूरा मिलेगा। उनका भी आप आशीर्वाद लेंगे तो आपको पूरा आशीर्वाद उनसे मिलेगा, उनका प्यार भी आपको मिलेगा। अब आप उपाय क्या करें? उपाय आप इतना करना है कि प्रातःकाल स्नान करने के वक्त जो स्नान करने वाला जल है उसमें आप इत्र मिला लें और थोड़ा सा इत्र मिला लें या और थोड़ा सा लाल चंदन एक चुटकी उसमें मिला करके स्नान करेंगे तो आपके धन के आगमन में जो परेशानी हो रही है, रुकावटें हैं, वो दूर होंगी। और स्टूडेंट्स जो हैं वो काले सफ़ेद कुत्ते को आज दूध या रोटी खिलाएं, अगर आपकी पढ़ाई को लेकर के आप चाहते हैं कि उत्तम परिणामों की प्राप्ति हो। आगे बात करते हैं मिथुन राशि के जातकों के विषय में, यानी कि जिनका जेमिनी साइन है। प्रिय साथियों, बताना चाहेंगे कि देखिए, जो हमारे आप मिथुन राशि के जातक हैं, आज के दिन आपका मन बहुत प्रसन्न रहने वाला है। कहीं से कोई अच्छा सुखद समाचार आपको मिल सकता है जिससे आपके मन को भी शांति मिलेगी और पूरी तरह से आप प्रसन्न रहेंगे। और जब आपका दिल प्रसन्न रहेगा, मन प्रसन्न रहेगा, तो आप जहाँ पर भी जाएंगे, चाहे आप समाज में जाएं, चाहे अपने वर्क प्लेस पर जाएं, तो जब व्यक्ति का मन प्रसन्न होता है तो वो कार्यों में भी उत्सुकता से करता है अपने कार्यों को, पूरी एफिशिएंसी उसकी दिखाई देती है, वर्किंग एफिशिएंसी। लेकिन बेशक चाहे आपके कार्य क्षेत्र को लेकर के समस्याएं बन रही हैं, वहाँ पर बेशक आपके लिए चैलेंजेस खड़े हुए हैं, लेकिन बावजूद उसके आप उन चैलेंजेस को भी हंस करके एक्सेप्ट करेंगे, जो कि बहुत अच्छी सोच दर्शाता है आपकी। और उनको आप चैलेंजेस को एक्सेप्ट भी करेंगे और उन पर काम करके उन सफलता भी प्राप्त करेंगे। दोनों ही बात है। बस उपाय हम आपको जो बता रहे हैं वो उपाय और करें, भाग्य का भी सपोर्ट आपको बराबर मिलता रहेगा, किसी प्रकार की कोई समस्या नहीं रहेगी।
और विरोधी भी आपके शांत रहेंगे। कोर्ट कचहरी से संबंधित मामलों में भी अच्छे परिणाम आपके फेवर में आ रहे हैं आज के दिन। उपाय आप क्या करें, गले में एक चांदी की अगर चेन पहन सकते हैं तो बहुत अच्छा रहेगा आपके लिए। और दूसरी ओर आपको करना है सिर्फ और सिर्फ काल भैरव जी की पूजा। काल भैरव जी की पूजा अगर आप करेंगे तो आपके जितने भी चैलेंजेज हैं कार्य क्षेत्र से जुड़े हुए उसमें बहुत कमी आएगी और जो रह भी जाएंगे उनको भी आप बहुत अच्छे ढंग से सक्सेसफुली पूरा कर लेंगे। आगे बात करते हैं कर्क राशि के जातकों के लिए कि भाई जो जिनका कैंसर साइन है उनका क्या होगा। तो प्रिय साथियों, मैं बताना चाहूँगा कि देखिए कर्क राशि के जो हमारे मित्र हैं, आपको बताना चाहेंगे कि देखिए आप दूर दराज की यात्राएं करेंगे तो उससे आपको लाभ भी मिलेगा, किसी प्रकार की तकलीफ आपको नहीं होगी। और इसके साथ साथ जो दूसरे कार्य हैं, आप अपने वर्क प्लेस से जुड़े हुए जो भी कार्य हैं उनको बहुत अच्छे ढंग से पूरा कर रहे हैं, एफिशिएंटली पूरा करेंगे। आपके जो सीनियर हैं वो भी आपके कार्य से प्रसन्न रहेंगे, आपसे खुश रहेंगे और इनकम भी आपको होने वाली है, इनकम भी आपको होती रहेगी। और जो स्टूडेंट्स हैं कर्क राशि के, आज के दिन उनको भी अपनी पढ़ाई से संबंधित अच्छे परिणाम प्राप्त हो रहे हैं। बस थोड़ा सा जो फैमिली मेंबर्स हैं उनके साथ तालमेल आप बना के रखने की कोशिश करेंगे तो आपका दिन बहुत अच्छा निकल जाएगा। बस उपाय आपको हम बता रहे हैं कि क्या करना है। उपाय आप प्रिय साथियों, आप बरगद के पेड़ पर जाकर के जल चढ़ाएं और उस जो गीली मिट्टी है उससे टीका करें, ये आपके लिए उपाय है। अगर आप ऐसा करते हैं तो मैं कहता हूं आपका मन बहुत प्रसन्न रहेगा। और दूसरा आप उपाय, ताकि आपका भाग्य का भी सपोर्ट आपको बराबर मिलता रहे, तो उसके लिए आप आज ये करिएगा कि आप माँ दुर्गा जी की पूजा करें। अगर आप माँ दुर्गा जी की पूजा करेंगे, दुर्गा चालीसा का पाठ करके दुर्गा जी की आरती करेंगे, तो भी आपका भाग्य जो है आपका साथ देगा और माता की कृपा आपके ऊपर जरूर आएगी। आगे बात करते हैं सिंह राशि के जातकों के विषय में, जिनका लियो साइन है। प्रिय साथियों, मैं बताना चाहता हूं कि देखिए, आप जो लियो साइन के हमारे जातक हैं, आपकी इनकम को लेकर के किसी प्रकार की कोई कमी नहीं है। आपके हाथों में धन आता रहेगा इनकम के तौर पे, आपके मित्रों का भी सहयोग आपको बराबर मिलेगा। और दूसरी ओर वर्क प्लेस में भी आप बहुत अच्छा तो नहीं लेकिन काफ़ी अच्छा कार्य कर पाएंगे। मतलब कम से कम ऐसा कर सकते हैं कि जिसको करके आपका अपना स्वयं का मन प्रसन्न रहेगा और सेटिस्फाई रहेंगे आप कि भाई मैंने आज जो किया है काफ़ी ठीक किया है, अच्छा किया है। साथ ही आप सुख और सुविधाओं का भी लाभ लेने वाले हैं। सुख सुविधाओं का लाभ आपको मिलता रहेगा, भाग्य का सपोर्ट आपको मिल रहा है। बस ये है कि सिंह राशि के जो जातक हैं, आपके घर में जो गृह कलेश की स्थिति पैदा होने की सिचुएशन क्रिएट हो सकती है, तो उसका आपको रखना है ध्यान। अपने घर परिवार के, घर के बड़े बुजुर्गों के साथ संबंध अच्छे बना करके रखिएगा साथियों, ताकि किसी भी प्रकार की समस्या आपके सामने ना आने पाए। अगर आप भगवान शंकर जी की पूजा आज के दिन करते हैं, जाकर के शिवलिंग पर जल से उनका अभिषेक करते हैं और काले तिल ऊपर से चढ़ाते हैं, तो आपके लिए आज का दिन मैं कहता हूं बहुत अच्छा रहेगा। परिजनों के साथ भी आपके काफ़ी मनमुटाव दूर होंगे। और वहीं पर बैठ करके आप इस मंत्र का भी जाप कर लें, ओम नमः शिवाय, बस इतना है, एक माला 108 बार। आगे बात करते हैं जो हमारे कन्या राशि के मित्र हैं, जिनका कि विर्गो साइन है। साथियों, आपसे बताना चाहेंगे कि आज के दिन आप अपने वर्क प्लेस पर बहुत अच्छा और एफिशिएंटली अपने कार्यों को पूरा करेंगे और अपने कार्यों में आप सफल भी होंगे। हम तो आपसे यहाँ तक कहना चाहते हैं कि जो रुके हुए भी कार्य हैं, जो पेंडिंग कार्य पड़े हैं, जिनको अभी तक आप कुछ सोच करके हाथ नहीं लगाना पसंद कर रहे थे कि भाई ये इन कार्यों में पड़ेंगे तो फंस जाएंगे या कुछ है, तो अगर आज के दिन आप अपने ऐसे कार्यों को भी हाथ में ले लेंगे ना, यानी कि टिपिकल जो जॉब्स हैं वो भी आप आज के दिन बहुत आसानी के साथ उनको पूरा कर लेंगे, फुलफिल कर पाएंगे। ये एक सबसे बड़ा स्टार्स जो हैं, ग्रह जो हैं, आपको सपोर्ट यहाँ पर कर रहे हैं। और निश्चित रूप से आप अपने कार्य क्षेत्र में सबकी निगाहों में एक एफिशिएंट और एक अच्छे कुशल एक एम्प्लॉय कह सकते हैं या एक अच्छे व्यापारी कह सकते हैं, कहलाएंगे। लोगों की नज़रों में आप इस तरीके की आपकी छवि रहेगी आज के दिन। प्रिय साथियों, भाग्य का भी सपोर्ट आपको मिलता रहेगा, ज़्यादा नहीं लेकिन मध्यम मिलेगा, मिलता रहेगा। पराक्रम भी आपका अच्छा बना रहेगा आज के दिन, आपका एनर्जी लेवल अच्छा रहेगा और आप अपने कार्यों को भली भांति पूरा कर पाएंगे अपने परिश्रम के भी द्वारा। परिश्रम से भी आप पीछे नहीं हटेंगे, विचार आपके काफ़ी धार्मिक रहेंगे, धर्म के प्रति आपकी आस्था बनी रहेगी कन्या राशि के जो हमारे मित्र हैं। तो प्रिय साथियों, मैं आपसे बताना चाहूँगा कि आज के दिन आप क्या करें, 9 वर्ष तक की कन्याओं को दूध और दही ये आप खिलाएं पिलाएं और साथ ही सफ़ेद कपड़ा नया यानी कि हैंकीज आप दे सकते हैं उनको, कन्याओं को, तो ये आप कार्य करें। साथ ही अगर आप अपना वैवाहिक जीवन भी सुखी देखना चाहते हैं, वैवाहिक जीवन, तो फिर उसके लिए मैं आपसे इतना ही कहूँगा कि आज के दिन आप ओम राम राहवे नमः इस मंत्र का जाप जरूर करें, एक माला, और ओम अंग अंगारकाय नमः इस मंत्र की भी एक माला जरूर करें। और जो महिलाएं हैं वो हनुमान चालीसा का पाठ कर सकती हैं संध्या समय। आगे बात करेंगे जो हमारे तुला राशि के मित्र हैं, जिनका लिब्रा साइन है। साथियों, बताना चाहेंगे कि आप जो हमारे तुला राशि के मित्र हैं, आपका भाग्य का सपोर्ट आज आपको मिलने वाला है।
भाग्य के द्वारा आपके बिगड़े हुए कार्य बनेंगे और या जो पेंडिंग कार्य थे, आज का दिन है आपके लिए बहुत फेवरेबल डे है, उनको भी आप पूरा करने की कोशिश करेंगे तो बहुत अच्छे ढंग से पूरे कर पाएंगे। और दूसरी ओर आप कहीं किसी अपने परिजनों के साथ धार्मिक यात्रा पर भी जरूर जा सकते हैं और उसका धार्मिक लाभ भी आप ले सकते हैं। परिजनों के साथ आपके वैसे भी बहुत अच्छे संबंध रहेंगे, एक दूसरे के साथ आपसी सहयोग और तालमेल बहुत अच्छा बना रहेगा। साथियों, मैं आपसे ये भी बताना चाहूँगा कि थोड़ा सा अपने स्वास्थ्य को लेकर के ज़रूर सतर्क रहिएगा। स्वास्थ्य का बहुत ध्यान रखने की आवश्यकता है क्योंकि स्वास्थ्य आपका नरम होता दिख रहा है। अपने स्वास्थ्य का ध्यान रखेंगे तो सारी चीज़ें आप अच्छे ढंग से पूरी कर पाएंगे, चाहे अपने वर्क प्लेस पे हो, चाहे समाज में रहते हो, या जो भी काम आप कर रहे हैं, जो भी कार्य अपने कर रहे हैं। वैवाहिक जीवन में सुख प्राप्त करेंगे आज के दिन। बस थोड़ा सा विरोधियों से आपको सतर्क और सावधान रहने की आवश्यकता है। यहाँ पर हम आपको थोड़ा सचेत करना चाहेंगे। और जिनका कोर्ट कचहरी से संबंधित कोई मैटर चल रहा है उनको भी बहुत सावधान रहने की आवश्यकता है। हो सकता है कि आज के दिन थोड़ी भी अगर आपने लापरवाही की या आपने परवाह नहीं की तो वहाँ से चीज़ें जो भी आपको सुनाई देंगी या जो भी आपके पास रिजल्ट्स आएंगे वो आपके अगेंस्ट में जा सकते हैं। तो इस बात को लेकर के आप बहुत सावधान और सचेत हम आपको कर रहे हैं, तो बहुत सतर्क रहने की आवश्यकता है। उपाय तो हम आपको दे ही रहे हैं। आज माँ चामुंडा जी की पूजा करनी है आपने और चंडी का स्तोत्र का पाठ करना है। माँ काली की पूजा कर सकते हैं, माँ चंडी का स्तोत्र का पाठ कर सकते हैं। ये आप उपाय के तौर पर करेंगे तो आपके विरोधी और आपके शत्रु नष्ट और शांत रहेंगे। आगे बात करेंगे जो हमारे वृश्चिक राशि के मित्र हैं, यानी कि जिनका स्कॉर्पियो साइन है। साथियों, आपको बताना चाहेंगे कि देखिए, आप के ऊपर आपके आज के दिन आपके बड़े घर के जो बुजुर्ग हैं उनकी पूरी कृपा बनी रहेगी, उनका प्यार और उनका स्नेह आप प्राप्त करने वाले हैं और उनके द्वारा प्यार और स्नेह के कारण कुछ गिफ्ट आदि की भी आपको प्राप्ति होने की संभावना से हम इनकार नहीं कर सकते उनके द्वारा। इस प्रकार का भी योग बना हुआ है। परि-, आपके जो परिवार के जो लोग हैं, सदस्य हैं, उनके साथ तो आपका तालमेल बना ही हुआ है, पहले से ही है, अच्छा है। लेकिन दूसरी ओर मैं ये भी बताना चाहूँगा साथियों कि देखिए, आप एक तो जो हमारे स्टूडेंट्स हैं वृश्चिक राशि के, उनको बहुत अपनी पढ़ाई को बहुत गंभीरता से लेना चाहिए और पूरा फोकस अपनी पढ़ाई पर रखना चाहिए स्टूडेंट्स को, क्योंकि ग्रहों की स्थिति जो है काफ़ी प्रतिकूल है आप स्टूडेंट्स के, इसलिए हम ये बात आपसे कह रहे हैं। और जब तक आप अपनी मेहनत नहीं करेंगे, परिश्रम पूरा नहीं करेंगे, तब तक बात बनने वाली नज़र नहीं आती। तो यहाँ पर जो है आपको थोड़ा सा परिश्रम करने की भी आवश्यकता है। एक तो वैसे ही अंगारक योग का निर्माण हो रहा है पंचम भाव में, तो उसके कारण भी आप स्टूडेंट्स को वृश्चिक राशि के जो हैं उनको लिए, उनके लिए दिक्कतें हैं, परेशानियां हैं।
और दूसरी ओर जो हायर स्टडीज़ कर रहे हैं आज के दिन, उनके लिए भी कुछ समस्याएं हैं। तो अगर आप नहीं चाहते कि भाई आपको समस्याओं समस्याओं को फेस करना पड़े, जो हायर स्टडीज़ कर रहे हैं उनकी बात कर रहे हैं, तो फिर आप एक काम कर सकते हैं उपाय के तौर पे, ओम श्राम श्रीम श्रौम सह चंद्रमसे नमः, इस मंत्र का एक माला जाप जो हायर स्टडीज़ कर रहे हैं ऐसे स्टूडेंट करें, और सभी करेंगे तो भाग्य प्रबल होगा, भाग्य का सहयोग मिलेगा, भाग्य का साथ मिलेगा आपको। और दूसरी ओर हमने जो स्टूडेंट्स को बता रखे हैं उपाय, वो आप उनको रेगुलर बेसिस पे करते रहिए। हनुमान जी की पूजा करें और माँ सरस्वती जी की पूजा करें, तो ये आप कार्य जरूर करते रहिए। प्रिय साथियों, यदि आपका लाइफ पार्टनर को किसी प्रकार की कोई समस्या है स्वास्थ्य से संबंधित, तो फिर आपको, जैसा हमने आगे भी बताया है कि फिर आपको आज के दिन मंदिर में जाएं और मंदिर में जाने के समय पर कुछ धार्मिक पुस्तकें बाजार से खरीद करके ले जा करके वहाँ पे जा करके दान दे दें, तो ये आपके लिए काफ़ी अच्छा रहेगा। और ऐसे जातक जो हैं आज के दिन घर से जो निकलें तो अगर आप लाल चंदन का टीका लगा करके निकलेंगे तो आपके सारे कार्य सिद्ध होंगे। आगे बात करते हैं धनु राशि के जातकों के विषय में, जिनका सेजिटेरियस साइन है। साथियों, मैं बताना चाहूँगा कि आज के दिन आपका जो वैवाहिक सुख है उसकी पूरी प्राप्ति के योग बने हुए हैं। आप वैवाहिक सुखों का पूरे दिन आनंद लेंगे और अपने जीवन साथी के साथ भी काफ़ी रोमांटिक पल व्यतीत करेंगे और उसका आनंद लेंगे। आज का दिन ये आपके लिए है, पूरा दिन बहुत आनंदित रहेंगे आप अपने वैवाहिक सुखों का आनंद लेते हुए। दूसरी ओर कार्य क्षेत्र में जो समस्याएं आपके लिए चल रही थी, वहाँ पर भी कहीं ना कहीं किसी ना किसी बात को लेकर के थोड़ी बहुत राहत आपको आज के दिन मिल सकती है। इसके भी संकेत ग्रहों की ओर से मिल रहे हैं। जहाँ तक पराक्रम की बात है, पराक्रम आपका लगातार बना हुआ है, हम बराबर बोल रहे हैं इस बात को और आगे भी बना रहेगा। आपके अंदर किसी आलस नाम की कोई चीज़ नहीं दिखाई दे रही है और आलस्य के अलावा आपका एनर्जी लेवल बहुत अच्छा रहने वाला है। बस थोड़ा सा ये है कि <clears throat> इतनी मेहनत करने के बाद, इतना पराक्रम के बाद, परिश्रम करने के बाद भाग्य उतना साथ नहीं देगा जितना भाग्य का आपका साथ देना चाहिए। अगर आप चाहते हैं कि भाग्य आपका मजबूत हो तो उसके लिए प्रिय साथियों आप सूर्यदेव को जल जरूर दें प्रातःकाल स्नान आदि से निवृत्त होकर के, और तांबे के पात्र में दें और एक चुटकी उसमें कुमकुम मिला लें या रोली, तब आप उस अर्घ्य को देना है सूर्यदेव को। और ओम घृणी सूर्याय नमः इस छोटे से मंत्र का 108 बार उस समय पर मन ही मन जाप भी करते रहिएगा। तो इससे क्या होगा, आपके भाग्य में मजबूती होगी। दूसरी ओर स्वास्थ्य का भी ध्यान जरूर रखिएगा, खान पीन का ध्यान रखिएगा। मौसम भी इतना गर्म है, गर्मी है, बाहर का कुछ भी ना खाएं, स्ट्रीट फूड बिल्कुल अवॉइड करिए, क्योंकि फूड पॉइजनिंग भी हो सकता है, पेट से संबंधित व्याधियां परेशान कर सकती हैं आप धनु राशि के जातकों को, तो आपको इन बातों का भी बहुत अधिक ध्यान रखना पड़ेगा। प्रिय साथियों, मैं बताना चाहूँगा कि देखिए, अगर आप चाहते हैं कि आपका आज का दिन आपके कार्य क्षेत्र में भी सब कुछ अच्छा रहे, पॉजिटिव रहे, तो उसके लिए फिर जो उपाय हम आपको बता रहे हैं, देखिए आज के दिन आप भगवान शंकर की पूजा करें, शिव सहस्त्र नाम का पाठ करें। शिव सहस्त्र नाम का पाठ करेंगे तो बहुत अच्छा रहेगा। और घर में ही बैठ करके ओम अंगार ओम अंग अंगारकाय नमः इस मंत्र का 108 बार जाप कर लें तो आपके बिगड़े हुए कार्य काफ़ी सुधरेंगे। आगे बात करेंगे जो मकर राशि के हमारे जातक हैं, यानी कि जिनका कैप्रिकॉर्न साइन बनता है। साथियों, मैं बताना चाहूँगा कि आपके लिए जो मकर राशि के जातक हैं, आज का दिन ऐसा दिन है कि आप अपने एक तरीके से जो विरोधी हैं उनको भी आप नियंत्रण में रख पाएंगे, शांत रहेंगे, वो भी आपके लिए कुछ ऐसा कुछ नहीं कर पाएंगे जिससे आपको कोई नुकसान हो। और दूसरी ओर मैं आप मकर राशि के जो जातक हैं उनसे बताना चाहता हूं कि यदि आपका कोई कोर्ट कचहरी से संबंधित मैटर चल रहा है तो वहाँ पर भी आपको कुछ पॉजिटिव रिजल्ट्स मिलने के संकेत यहाँ पर बन रहे हैं। और यदि आप कहीं से कर्ज आदि लेने की प्लानिंग कर रहे थे, बैंक आदि से, किसी फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन से, तो आज के दिन आपका कार्य बन सकता है। अगर आप पहले से एफर्ट कर रहे थे और बात नहीं बन पा रही थी तो आज के दिन आपका अप्रूवल मिल सकता है आपके इस कार्य को। ये भी बात है। प्रिय साथियों, कार्य क्षेत्र में तो आपके लिए चीज़ें थोड़ी सी चैलेंजिंग हैं सिचुएशन, इसमें कोई दो राह नहीं है, लेकिन बेशक चैलेंजिंग सिचुएशन क्यों ना हो, चीज़ें जो हैं आप उनको इतनी आपके अंदर कैपेसिटी है, इतनी क्षमता है, इतनी आपके अंदर एबिलिटी है कि आप उन सभी समस्याओं पर बहुत अच्छे ढंग से, बुद्धिमत्तापूर्ण ढंग से कार्य करते हुए उन पर सफलता प्राप्त कर लेंगे। और उसके लिए आपको काफ़ी अच्छा एप्रिसिएशन भी अपने वर्क प्लेस पे मिलने वाला है। बस थोड़ा सा इस बात का जरूर ध्यान रखिए, जो हम बराबर बोलते हैं मकर राशि के जातकों को, कि अपना स्वभाव जो है, स्वभाव के अंदर आलस्य पैदा ना होने दें। आलस्य नाम का शब्द जो है वो अपनी डिक्शनरी से निकाल दीजिए। हालांकि इस महीने की ही बात है, मई के महीने की, इसके बाद तो बहुत अच्छी स्थिति बनने वाली है, बहुत अच्छे रिजल्ट्स मिलेंगे, आप मेहनत खूब करेंगे, लेकिन बस थोड़ा सा अभी ये कुछ जो महीने के कुछ दिन बाकी हैं, बस ये मान कर चलिए 2-3 दिन की बात है, 3-4 दिन की, 3-4 दिन बाद तो और स्थिति बेटर होगी। आपको क्या करना चाहिए कि ताकि आपका भाग्य का भी सपोर्ट आपको मिले, तो एक तो आज के दिन आप देखिए, मैं आपसे यही कहूँगा कि अगर आप काले तिल दान करते हैं तो बहुत अच्छी बात है, काले उड़द दान करें और भगवान शंकर जी की पूजा जैसे कर सकते हैं, अगर उनका कच्चे दूध चढ़ा करके अभिषेक कर सकते हैं या जल से अभिषेक कर सकते हैं तो अवश्य करें। और अगर आप आज के दिन जल से अभिषेक करके उनके ऊपर चंदन का लेप करते हैं और ओम नमः शिवाय का एक माला जाप करते हैं तो आपके लिए बहुत ही शुभ परिणामों की प्राप्ति के योग बनेंगे। आगे बात करते हैं कुंभ राशि के जातकों के लिए, जिनका एक्वेरियस साइन है। तो प्रिय साथियों, आपसे बताना चाहेंगे कि देखिए, आज के दिन जो स्टूडेंट्स हैं कुंभ राशि के, उनके लिए बहुत अच्छे पॉजिटिव रिजल्ट्स मिलने की यहाँ पर संकेत मिल रहे हैं ग्रहों के द्वारा। तो आप जो स्टूडेंट्स हैं, आप अपनी पढ़ाई से संबंधित अच्छे परिणामों की प्राप्ति आपको जरूर हो पाएगी। हाँ, जो हायर स्टडीज़ कर रहे हैं उनको अपनी पढ़ाई में अपने अनुसार परिणामों की प्राप्ति के लिए अधिक परिश्रम करने की आवश्यकता रहेगी। और भाग्य भी आपका बहुत ही ऐसे लगेगा आपको जैसे बहुत कंजूसी कर रहा है आपके लिए। मतलब जिस मात्रा में आपका सहयोग भाग्य को करना चाहिए आज के दिन, उसमें लगेगा आपको कि भाग्य कहीं आपके साथ कंजूसी कर रहा है, ऐसी स्थिति आपके साथ रहेगी। लेकिन फिर भी थोड़े बहुत कार्य तो आपके जरूर भाग्य के द्वारा बनेंगे, इसमें कोई शक नहीं है। और या फिर आप अपनी मेहनत से कर लेंगे, मेहनत भी अच्छी करेंगे, पराक्रम आपका बना हुआ है और एनर्जी लेवल भी आपका अच्छा बना रहेगा। जहाँ तक इस बात का प्रश्न है कि भाई कार्यक्षेत्र, तो कार्यक्षेत्र से संबंधित भी अच्छे रिजल्ट्स आपको मिल रहे हैं आज के दिन, हमें उसमें किसी प्रकार की कोई कमी नज़र नहीं आ रही है। घर परिवार के जो सदस्य हैं उनके साथ भी आपके संबंध बेहतर रहें और स्वास्थ्य का भी आपको ध्यान रखना है, स्वास्थ्य भी आपका बिगड़ सकता है तो स्वास्थ्य भी बेहतर रहे, इस बात पर भी आपको ध्यान रखना होगा इसका, इस बात का भी। और घर परिवार के सदस्यों के साथ संबंध कैसे अच्छे बने ताकि उनके साथ भी आपका सहयोग और एक प्यार बना रहे और वो जो भी आपके मन में खटास हैं दोनों परिवार के लोगों के और आपके, वो भी ना रहे, वो भी दूर हो, उसके लिए आप क्या करें। तो मेरे प्रिय साथियों, मैं आपसे बताना चाहूँगा कि उसके लिए आपने कुछ नहीं करना है। उसके लिए आपने मारुति स्तोत्र का पाठ आपको करना है। मारुति स्तोत्र का अगर आपने पाठ करा तो समझ के चलिए कि आपके कष्ट दूर। और हनुमान जी की आरती जरूर करनी है। हनुमान जी के ऊपर आपने मीठे का प्रसाद चढ़ाना है, उनके श्री चरणों में बूंदी का चढ़ाएं या बेसन के लड्डू का चढ़ाएं, सरसों के तेल का दीपक भी अवश्य जलाएं। ये कार्य आप करें तो आपके घर परिवार के सदस्यों के साथ भी समस्याएं दूर होंगी। आगे और अंत में बात करेंगे जो हमारे मीन राशि के जातक हैं, मित्र हैं, यानी कि जिनका पाइसिस साइन बनता है। साथियों, आप जो पाइसिस साइन के व्यक्ति हैं, आज के दिन आपको अपनी माता का स्नेह और प्यार और आशीर्वाद हम देख रहे हैं कि भरपूर मात्रा में मिलने वाला है। किसी प्रकार की कोई कमी हमें दिखाई नहीं पड़ रही है। और जो आपको अपने कार्य क्षेत्र में अभी कुछ चैलेंज चैलेंजेस फेस करने पड़ रहे थे, आज के दिन आप ऐसा महसूस करने वाले हैं कि अरे जो इतनी परेशानियां थीं, आज का दिन तो मेरा बहुत सुकून और शांति के साथ निकल गया। ऐसा ही कुछ आपका दिन अपने वर्क प्लेस पर निकलने वाला है और आप अपने कार्यों से आज के दिन काफ़ी संतुष्ट रहेंगे जब घर आएंगे, यानी कि अपने ऑफिस से जब आप निकलेंगे, अपने कार्यस्थल से, अपने कार्यस्थल को जब आप छोड़ेंगे तो आज का दिन आप बहुत संतुष्टि के साथ वहाँ से निकलेंगे, अपने कार्यों से संतुष्ट होकर के।
कि जो भी आपने किया है बहुत अच्छा किया, भाग्य का सपोर्ट आपको बराबर मिल रहा है, जो कि मिलता रहेगा आगे भी। समस्या कहाँ बन रही है? समस्या तो बस आपके थोड़ा सा ये है कि दिमाग पर जो है, हम बार बार इस बात को बोल रहे हैं कि नकारात्मक विचार हावी बिल्कुल ना होने दें। नकारात्मक विचार आपके सेहत को भी खराब करेंगे और आपको गलत डिसीजंस लेने के लिए भी उकसाएंगे। तो गलत डिसीजन ना लें। अगर कोई आपको बड़ा और महत्वपूर्ण डिसीजन लेना है तो अपने सहयोगियों के साथ बातचीत करके ही किसी निष्कर्ष पर पहुंचें तो ज़्यादा अच्छा है। अपने बेस पर अगर आपने कोई लिया डिसीजन, वो गलत हो सकता है, उसका नुकसान आपको उठाना पड़ सकता है। अब आपको क्या करना है, उपाय आप क्या करें? उपाय आपको इतना ही करना है कि देखिए, लाल मूंगे की माला से आपको इस मंत्र का करना है जाप। आज के दिन प्रातःकाल स्नान आदि से निवृत्त होकर के ओम क्राम क्रीम क्रोम से भोमाए नमः, एक तो इस मंत्र का जाप करना है। और संध्या के समय भी करें आप, प्रातःकाल भी करें। और संध्या के समय आप इस मंत्र का भी जाप करें, ओम भ्राम भ्रीम भ्रौम सह राहवे नमः, एक माला इसकी और एक माला ओम क्राम क्रीम क्रोम सह भूमाए नमः। इन दोनों मंत्रों की आप एक एक माला जरूर करें, प्रातःकाल भी सायंकाल भी। तो मेरे प्रिय साथियों, अगर आप ये करेंगे तो आपके लिए रिजल्ट्स बहुत ही पॉजिटिव आएंगे। तो ये था आप सभी बारह राशियों के जो हमारे मित्र हैं, मेष से लेकर और मीन राशि तक, उनका दैनिक राशिफल दिनांक 27 मई सन 2024 दिन सोमवार का। और हमने इस दैनिक राशिफल के माध्यम से आप सभी को ये बताने की कोशिश की है कि आपका आज का दिन सभी का कैसा जाने वाला है। उपायों के साथ आपके साथ हमने चर्चा की है। अगर आप उपाय भी करेंगे तो बहुत ही पॉजिटिव रिजल्ट्स आपको मिलने जा रहे हैं। साथियों, अगर आपको ये चर्चा पसंद आई, हमारी ये वीडियो पसंद आया तो आप इसको लाइक करने में कंजूसी बिल्कुल ना करें। अधिक से अधिक मात्रा में चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि, और दूसरा जो ये वीडियो है इसको भी ज़्यादा से ज़्यादा लोगों में आप शेयर करें ताकि लोग इस जानकारी का अच्छा लाभ ले सकें। और यदि आप चाहते हैं कि आने वाले दिनों में जो भी वीडियोस हमारे एस्ट्रोलॉजी के टॉपिक पर बनते हैं वे समय रहते हुए विद नोटिफिकेशन आप तक पहुंच पाएँ और आप उन सभी वीडियोस का लाभ ले पाएँ, तो उसके लिए फिर आपको बेल आइकन जरूर दबाना चाहिए। साथियों, इसी के साथ अब हम इस कार्यक्रम का करेंगे समापन और अपने वाणी को देंगे विराम और अपने आप सभी व्यूअर्स से, अपने सभी प्रिय दर्शक गणों से लेंगे इजाज़त। तो आप सभी का सहृदय बहुत बहुत धन्यवाद। जय माता दी।